Hello students, good morning, welcome to AIMS Institute of Learning. मैं Parimal Sir स्वागत करता हूं आपका फिर से एक नए लेक्चर में, जो कि लेक्चर नंबर आज मेरा कितना थर्टीन, जो सीरीज मेरा चल रहा है Linear Algebra, जो इंपॉर्टेंट है आपके B.Sc Mathematics में, जो आपके सेमेस्टर वाइज अगर आपके है तो आपके सिक्स सेमेस्टर या फिफ्थ सेमेस्टर में पूछे जाते हैं, या ईयरली है तो थर्ड ईयर के मैक्सिमम पोर्शन में या सेकेंड ईयर में आपके ये रहते हैं पोर्शन, ठीक है। और भी इंपॉर्टेंट है IIT JAM में हो गया, यूपीएससी के एज ऑप्शनल प्रिपरेशन अगर आप करते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप हायर एजुकेशन में इंटरेस्टेड है या हायर एजुकेशन के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Linear Algebra आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसका आज लेक्चर नंबर हम लोग थर्टीन देख क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, जिनमें आज के मेन टॉपिक है हम लोग का problems on dimension and basis of a किसका, वेक्टर स्पेस का। वेक्टर स्पेस पे हम लोग जो डायमेंशन एंड Basis से रिलेटेड जो हम लोग पिछले क्लास में एक हम लोग क्या पढ़े थे, थ्योरम पढ़े थे, जस्ट जो फार्मूला जो वो क्रिएट करता है, जनरेट करता है, उस पे बेस्ड प्रॉब्लम्स पे आज का क्लास बेस्ड है ना। आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे क्या था, जरा उसको एक बार देख लिया जाए। तो पिछले क्लास हम लोग देखे थे सब स्पेस से रिलेटेड और डायमेंशन से रिलेटेड, है ना। तो एक थ्योरम यहाँ पे पढ़े था आपका कि फाइनाइट डायमेंशन वेक्टर स्पेस हो तो डायमेंशन दोनों बराबर होता है। उनके बाद कुछ थ्योरम पे और भी हम लोग डिस्कस किए हुए थे कि अगर ये एस जो है तो आपका Basis है फाइनाइट डायमेंशन वेक्टर स्पेस का, तो उसको यूनिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर ये एस है, अगर ये स्पैन करता है तो उससे हम अल्फा को लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख पाए, और एस यूनिक होता है, लीनियर इंडिपेंडेंट होता है, तो उससे हम अल्फा को क्या दिखा पाए, यूनिकनेस अल्फा का हम लोग जनरेट कर पाए। इसलिए अल्फा को as a linear combination, unique linear combination of element of S लिख सकते हैं, जहां पे एस क्या Basis है। इस पे भी हम लोग डिस्कस किए, इंपॉर्टेंट है आपका वो किसके लिए, B.Sc Mathematics के लिए। और उसके बाद सबसे लास्ट में एक फार्मूला जनरेट किए कि लीनियर सम जो है two sub space W one plus W two का, इसका डायमेंशन अगर आपको पता करना हो तो डायमेंशन डब्ल्यू वन का प्लस डायमेंशन डब्ल्यू टू और माइनस दोनों सब स्पेस का इंटरसेक्शन जो है उनका डायमेंशन को आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, घटाना है, ठीक है। क्लियर, यहाँ तक क्लियर था। इसी पे हम लोग आज क्या करेंगे, बेस्ट क्वेश्चन पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और इसका जो ये थ्योरेटिकल पोर्शन है ये आपको इंपॉर्टेंट है किसके लिए, बीएससी के लिए। प्लस आप अगर सिविल सर्विस के एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं एज ए ऑप्शनल पेपर में तो आपको इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। ओके, क्लियर है, ये हम लोग लास्ट तक किए थे। उसके बाद आज हम लोग क्या करने वाले हैं, आज हम लोग इसी पे बेस्ड प्रॉब्लम पे डिस्कस करने वाले हैं। तो एक दो प्रॉब्लम लेते हैं, फिर इसको समझाते हैं कि किस तरह से रिलेट होगा, कैसे हम लोग लीनियर सम निकालते हैं, कैसे हम लोग एल एस को लेकर उसका कॉम्बिनेशन करते हैं। हम लोग को इतना भी पता है कि W one plus W two अगर सब स्पेस है इसको जनरेट कर सकते हैं, L W one union W two दोनों के यूनियन से लीनियर कॉम्बिनेशन मतलब लीनियर स्पैन निकालते हैं तो हम लोग को क्या होता है, लीनियर सम निकल के आता है। तो बहुत सारा चीज़ें हैं, इस पर हम लोग डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। स्टार्ट किया जाए, सबसे पहले एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं और इससे हम लोग यहाँ पे आज का क्लास को स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर वन किस पे, किस पे बेस्ड है ये, ये बेस्ड है आपका Basis एंड डायमेंशन, जो डायमेंशन थ्योरम पिछले क्लास पढ़े थे उसी का एक प्रॉब्लम्स पे हम लोग का आज का क्लास बेस्ड है, ठीक है। Example number one, find क्या फाइंड करना है मुझे, फाइंड डायमेंशन ऑफ डायमेंशन, या इस तरह से नहीं, पहले हम लोग लिख देते हैं कि let v equal to R three, ठीक है, और फील्ड ले लेते हैं यहाँ पे are, then जो v over r यानी R three over the field क्या हो जाएगा, इज ए वेक्टर स्पेस। पहले इस बात को क्लियर कर ले, कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं। देखो अभी हम टपल में ले रहे हैं, थ्री टपल, ठीक है, वेक्टर स्पेस बनाता है ओवर द रियल फील्ड, इस पे ले रहे हैं। आप चाहो तो मैट्रिक्स वाला लो, आप चाहो तो पॉलिनोमियल वाला एग्जांपल ले सकते हो, आप चाहो तो फंक्शन पे ले सकती हो। बहुत सारे लॉट्स ऑफ क्या है आपके वेक्टर स्पेस है, ओवर द फील्ड आप चेंज कर सकते हो। आप चाहो तो रेशनल ले लो, रेशनल हम यहाँ पे नहीं लिए क्योंकि हमको फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस पर डिस्कस करना है इसलिए। और आर थ्री ओवर अगर आर का हम लोग डायमेंशन की बात करें तो कितना होगा, थ्री टपल है, तो ये थ्री डायमेंशनल वेक्टर स्पेस हो जाएगा, ठीक है, उस पर भी हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, इसको करने से पहले आई थिंक हमको कुछ चीजें और भी यहाँ पे, जैसे कि वेक्टर स्पेस से related over the field R, इससे रिलेटेड भी आपको बहुत सारी चीजें पता होना चाहिए कि कौन सा फाइनाइट डायमेंशनल है। अभी तक जितना हम लोग किए हैं वो फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस पे डिस्कस किए हैं। What about infinite dimensional? तो इनफाइनाइट डायमेंशनल आपको पहले ये जानना होगा कि कौन सा वेक्टर स्पेस इनफाइनाइट डायमेंशनल होगा, ठीक है। जैसे अगर हम लोग आर ओवर आर लेते हैं ओवर द रियल फील्ड, किसको, फील्ड ओवर फील्ड, तो ये वन डायमेंशनल होता है। कोई भी फील्ड ओवर फील्ड अगर आप वेक्टर स्पेस बनाओगे तो वो वन डायमेंशनल होगा, ठीक है। लेकिन यहीं पे अगर आप आर ओवर क्यू दो रेशनल फील्ड में लो तो इसका डायमेंशन कितना होगा, अगर डायमेंशन की हम लोग बात करें आर का तो कितना होगा, इसको आप चेक कर सकती हो, बना सकते हो। चलिए कोई बात नहीं, इस एग्जाम्पल के बाद हम लोग उस पर डिस्कस कर लेंगे नोट में, ठीक है। ओके, ये आपका हो गया वेक्टर स्पेस आता है। ओके, बहुत बढ़िया बात है। हम लोग एक डब्ल्यू वन लेते हैं, है ना। डब्ल्यू वन कैसा ले, कोई भी एक सिंपल सा उठा लेते हैं, जैसे कि ए जीरो जीरो ऐसा ले सकती हो, जहाँ पे ए आपका कहाँ से है, रियल नंबर सिस्टम से है। एंड डब्ल्यू टू लेते हैं, डब्ल्यू टू, डब्ल्यू टू को अगर हम लोग कैसा ले, आ, इस तरह से कर देते हैं, zero comma B comma C, चलो ऐसा ही कर देते हैं। और जहाँ पे बी सी आपका क्या है, रियल नंबर सिस्टम से। क्या ये दोनों सब स्पेस है? W and W two are two बिल्कुल सब स्पेस है, सब स्पेसेस किसका, of the vector space V over the field F, बिल्कुल सब स्पेस है। कैसे हम लोग जानते हैं सब स्पेस चेक करने के लिए बहुत सारे necessary, necessary and sufficient condition हम लोगों को पता है, है ना, उसी से आप चेक कर सकते हो। W one W two both are two sub space of the vector space V over the field R. Okay, अच्छा एक चीज और बता दो, डायमेंशन यहाँ पे जो आपका वी का कितना है, तो डायमेंशन जो आपका वी का थ्री है, थ्री डायमेंशनल वेक्टर स्पेस है over the field R. Okay, dimension अगर हम लोग डब्ल्यू वन की बात करें तो डायमेंशन डब्ल्यू वन का कितना हो जाएगा, वन होगा। क्यों? क्योंकि आप कोई भी एस वन ले लो, ये जो है ना आप सिंगलटन एलिमेंट वन जीरो जीरो रखने वाला, ये क्या हो जाएगा, इज अ Basis, क्या हो जाएगा, Basis ऑफ किसका, डब्ल्यू वन का, ठीक है। ओके, अगर हम लोग डायमेंशन डब्ल्यू टू की बात करें तो कितना हो जाएगा, डायमेंशन डब्ल्यू टू का अगर हम लोग देखें तो ये हो जाएगा टू। क्यों? क्योंकि आप चाहो तो इसका एक कोई भी Basis बना सकती हो। मान लेते हैं कि एस टू ले लेते हैं कोई Basis जिसमें जीरो वन जीरो और जीरो जीरो वन, इन दोनों के, इन दोनों के अगर ये दोनों एल आई है, बहुत बढ़िया, और इनका लीनियर कॉम्बिनेशन लोगे तो आपको पूरा का पूरा डब्ल्यू टू क्या करके देगा, जनरेट करके देगा, है ना। तो ये आपका किसके लिए हो गया, Basis हो गया, इज ए Basis, किसका Basis हो गया, डब्ल्यू टू का, ये आपका Basis हो गया डब्ल्यू टू का, बहुत बढ़िया। तो लीनियर सम का Basis कितना होगा और इंटरसेक्शन का Basis कितना होगा, आप जो पिछले क्लास में हम लोग पढ़े जो formula dimension of linear sum equal to dimension of W one plus W two minus intersection, वो उसको हम यहाँ पे क्या करना चाहते हैं, एज ए वेरीफाई करना चाहते हैं। चलो अच्छी बात है, ओके। अब मुझे ये बताओ W one intersection W two कैसे जनरेट करोगे आप? तो W one intersection W two की अगर बात करें तो कैसा एलिमेंट, वैसा अल्फा रखेगा सच that जो अल्फा आपका किस में हो, W1 में भी हो एंड अल्फा आपका किस में हो, W2 में भी हो। मतलब और अल्फा कहाँ का होगा, ऑब्वियसली बात है कि अल्फा जो होगा आपका V का एलिमेंट होगा, है ना, जो W1 में भी और W2 में भी है। ओके, इसका मतलब कोई भी अल्फा ले लेते हैं, इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हैं, इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हैं, वैसा अल्फा है ना, एक काम करो हम अल्फा ले लेते हैं, A one A two A three ले लेते हैं, A one A two A three, ठीक है, A one A two A three such that कि आपका अल्फा डब्ल्यू वन में हो जाए और अल्फा डब्ल्यू टू में भी हो जाए। ओके, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। इसका मतलब, इसका मतलब अब अगर ऐसा एलिमेंट चाहिए, चूंकि अल्फा इक्वल टू जो A one A two A three है वो वाला alpha belongs to W one implies A one A two A three, ये डब्ल्यू वन में होगा। अगर डब्ल्यू वन में है, अगर ये डब्ल्यू वन में है, इसका मतलब ये इंप्लाई करेगा डब्ल्यू वन का कंडीशन क्या होता है, बोलता है डब्ल्यू वन का कंडीशन है आपका जो ये वाला पोजीशन है ना, ये दोनों जीरो होना चाहिए, बाकी फर्स्ट वाला पोजीशन आपका चलेगा कुछ भी हो, लेकिन सेकंड और थर्ड तो फिक्स है ना। इसका मतलब आपका यहाँ पे A two equal to A three equal to क्या होना चाहिए, जीरो। चलिए बहुत बढ़िया है, ये दोनों पोजीशन क्या होना चाहिए, जीरो, तभी तो वो डब्ल्यू वन में होगा, क्योंकि डब्ल्यू वन का एलिमेंट इस टाइप का होता है, है ना, वन डायमेंशनल। अच्छा, सेम अल्फा एंड अल्फा आपका बिलोंग करता है डब्ल्यू टू में भी, तो अल्फा हो गया आपका A one A two A three, ये आपका बिलोंग करता है डब्ल्यू टू में। ओके, तो डब्ल्यू टू का कंडीशन क्या है, तो कहता है कि भाई डब्ल्यू टू में मेरा फर्स्ट पोजीशन आपका जीरो होना चाहिए, सेकंड और थर्ड आप कुछ भी रख दो रियल नंबर से चलेगा, लेकिन फर्स्ट वाला तो फिक्स है, कितना, जीरो। इसका मतलब आपको यहां से ए वन को करना पड़ेगा जीरो। अच्छा, ए वन जीरो हो गया, बहुत बढ़िया। आगे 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 कहता है कि ये एलिमेंट आपका इंटरसेक्शन में होने का मतलब दोनों सब स्पेस में होगा, तो दोनों सब स्पेस का कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। फर्स्ट सब स्पेस कहता है कि आपका A two A three zero होना चाहिए और सेकंड सब स्पेस कहता है कि आपका ए वन जीरो होना चाहिए। तो ओवरऑल देखा जाए कंडीशन में तो आपका जो ये तीनों एलिमेंट है, पोजीशन है A one A two A three, तीनों का तीनों जीरो हो गया ना। अगर तीनों का तीनों जीरो हो गया तो आपका इंटरसेक्शन में क्या रहा, इंटरसेक्शन में क्या रहा, इंटरसेक्शन में कंटेन किया ओनली जीरो वेक्टर।
कितना? Zero vector. Zero vector ऐसा वेक्टर है, ऐसा वेक्टर है जो आपके W1 और W2 दोनों में, क्या इसके अलावा और हो सकता है? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि सर देखिए यहाँ पे पहला पोजीशन जीरो हो जाता है और यहाँ पे दूसरा और तीसरा पोजीशन जीरो हो जाता है और इसमें थ्री टपल में तीनों पोजीशन जीरो, इसका मतलब कंटेन करेगा ओनली जीरो वेक्टर, और जीरो वेक्टर तो जीरो एलिमेंट होता ही है जो दोनों सब स्पेस में कंटेन करेगा। क्या बात है। अच्छा, जीरो वेक्टर कैसा है? नॉन जीरो सिंगलटन सेट जो होता है वो लीनियर इंडिपेंडेंट होता है, लेकिन ये जीरो वेक्टर है तो ये कैसा सेट होगा? लीनियर डिपेंडेंट। अगर लीनियर डिपेंडेंट होगा तो क्या आप इस इंटरसेक्शन वाले सब स्पेस के लिए डायमेंशन Basis क्रिएट कर सकते हो? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि Basis में जो, जो भी आपका एलिमेंट होता है, ठीक है, वो आपका क्या होता है? लीनियर इंडिपेंडेंट होता है। Basis में आपका जो भी एलिमेंट होते हैं, जो भी वेक्टर्स होते हैं, टपल होते हैं, वो आपके लीनियर इंडिपेंडेंट हो गए। लेकिन यहाँ जीरो वेक्टर है, जीरो वेक्टर लीनियर डिपेंडेंट होता है और इनके अलावा यहाँ पे कोई भी वेक्टर नहीं है। इसीलिए यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, आप इसको लिख सकते हो there is not any basis for intersection, there is not any basis, कोई Basis हो ही नहीं सकता फॉर किसके लिए, W1 intersection W2, है ना। सो, इसका अगर आपका कोई Basis जनरेट हो ही नहीं सकता है तो डायमेंशन क्या होगा? तो भैया डायमेंशन तो Basis के एलिमेंट को कहते हैं, संख्या को, number of elements in a basis, any basis. तो यहाँ डायमेंशन हो गया आपका जीरो। एक पहला सब स्पेस हम लोगों ने अभी तक देखा जो कि जीरो डायमेंशन वाला हो। कैसा डायमेंशन? जीरो डायमेंशन। क्यों? क्योंकि ये ओनली जीरो वेक्टर कंटेन करता है। तो इससे आप एक चीज नोट में समझ सकती हो, ऑब्जर्व कर सकती हो कि एक सब स्पेस ऐसा भी है जिसका डायमेंशन जीरो है, क्योंकि उसका कोई Basis आप क्रिएट कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि जीरो वेक्टर और जीरो वेक्टर ऑलवेज एलडी होता है और ओनली वन वेक्टर है, है कि नहीं? ऑलवेज क्या होता है? लीनियर डिपेंडेंट, है ना। और Basis में क्या होता है आपका एलिमेंट? लीनियर इंडिपेंडेंट। बहुत बढ़िया। अब इनसे आप कई सारे चीजों को समझ सकती हो। यहां से आप देख सकती हो, सो, यहां से आप देख सकते हो कि डायमेंशन जो आप dimension theorem, by dimension theorem, आप यहां से ऐसा बोल सकती हो by dimension theorem, by dimension theorem से कि डायमेंशन जो है आपका W1 प्लस W2 का कितना हो जाएगा, तो कहता है कि ये आपका dimension W1 plus dimension W2 और क्या करेंगे हम लोग, इंटरसेक्शन वाले डायमेंशन को घटा देंगे, W1 इंटरसेक्शन W2, यही ना। चलिए बहुत बढ़िया। इसका मतलब आपका यहाँ से डायमेंशन जो आ गया W1 प्लस W2 का कितना आ गया, डायमेंशन W1 का 1 है, डायमेंशन W2 का 2 है, इंटरसेक्शन का 0 है, तो कुल मिला के आपका 3 आ गया। कितना हो गया? 3। ये तो हो गया फॉर्मूला का यूज किए। अच्छा, क्या हम लोग W1 प्लस W2 को डायरेक्ट जनरेट नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। क्या उसका भी डायमेंशन 3 होगा? अगर हम लोग नॉर्मल तरीके से चेक करना चाहें तो करके देखो, आ जाओ। ऑल्सो हम लोग को पता है कि W1 union W2 उसके एलिमेंट्स के लीनियर कॉम्बिनेशन से हम लोग क्या कर सकते हैं, लीनियर सम को जनरेट कर सकते हैं। हम लोग ये चीजें पढ़े हुए हैं, है ना, ये चीजें हम लोग क्या कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। ये डब्ल्यू, ये क्या होता है, L W1 union W2। अच्छा, W1 union W2 क्या होगा, दोनों का एलिमेंट्स को रखेंगे, इनके भी एलिमेंट को रखेंगे और इनके भी एलिमेंट को रखेंगे। तो W1 कैसा होगा, तो W1 ऐसा है, W2 कैसा ऐसा, W1 ऐसा, दोनों का यूनियन करेंगे तो क्या हो जाएगा, उसके लीनियर कॉम्बिनेशन में, है ना। तो कुल मिला के दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन ही होगा। अच्छा, तो L, L स्पैन करना है किसको, W1 union W2 को, तो कैसा हो जाएगा, एलिमेंट्स कैसा होगा दोनों में। पहले एक काम करो, आप उसके यूनियन को पहले कर लेते हैं हम लोग, ठीक है, यूनियन को W1 union W2, ठीक है, W1 union W2, तो वैसा वैसा एलिमेंट, एलिमेंट होगा सच दैट जो अल्फा आपका W1 में हो या अल्फा आपका किसमें हो जाए W2 में, दोनों में हो सकता है पॉसिबिलिटी। इसका मतलब वैसा वैसा अल्फा आप दोनों का ले सकती हो ना, दोनों का ले सकती है, दो तरीके से दिखा सकते हैं। या तो देखो हम लोग को दो लीनियर सम भी हम लोग को पता है, डायरेक्ट हम लोग लिखते हैं कैसे, alpha one plus alpha two such that कि अल्फा वन आपका डब्ल्यू वन का है और अल्फा टू आपका डब्ल्यू टू का, उनके दोनों के सम से कर सकते हैं। आप चाहो तो वैसा भी डिसाइड कर सकते हैं, या आप चाहो यूनियन का लीनियर स्पैन करके भी आप इसको W one plus W two को जनरेट कर सकती हो, जैसा आपका मर्जी हो, ठीक है। इसका मतलब दोनों का एलिमेंट हो सकता है, दैट मीन्स आपका पहला एलिमेंट क्या है, या आपको और इसको अगर मॉडिफाई करना हो तो हम तो चाहेंगे कि आप ऐसा ही लिख दो और ज़्यादा बेहतर लगेगा। चलो इसको और मॉडिफाई करते हैं, सीधे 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 क्या हो जाएगा आपका ये W1 plus W two such that W one आपका कैपिटल W1 से है एंड W2 आपका कैपिटल W2 से है, ठीक है। अच्छा बढ़िया, इसका मतलब W1 का एलिमेंट कैसा होगा, A zero zero, A zero zero plus W two का एलिमेंट कैसा होगा, zero B C such that आपका ए बी सी कहाँ से हो जाए, तो कहता है कि ये रियल नंबर सिस्टम से हो। तो कुल मिला के अगर आप देखोगे इसको तो ये दे देगा A B C such that आपका ए बी सी कहाँ से हो, रियल नंबर से हो। कैसा लग रहा है देखने में, कैसा लग रहा है? क्या ये पूरा का पूरा थ्री डायमेंशनल स्पेस को जनरेट नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा, पूरा का पूरा थ्री डायमेंशनल स्पेस, जो कि आपका क्या है, वेक्टर स्पेस वी है, जो कि आपका क्या है, वेक्टर स्पेस वी है, यही ना है। और वाह क्या बात है, इसका मतलब लीनियर समझो हम दोनों का ले लिए ना, यही आपको पूरा का पूरा थ्री डायमेंशनल स्पेस जनरेट करके दे दिया। तो ऑब्वियस बात है कि आप यहाँ से भी देख सकते हो, इंप्लाई कर सकते हो कि डायमेंशन आपका W one plus W two का कितना होगा, dimension W one plus W two का तो थ्री हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये आर थ्री के ही बराबर हो गया, और अब बाय फॉर्मूला भी अगर आप देखोगे तो आर थ्री के ही बराबर हो गया। अच्छा लीनियर सम क्या इसी तरह डिफाइन होगा? नहीं, हम लोग बहुत कुछ और भी देखे हुए, हम लोग जैसे कि जस्ट बोले आपको कि स्पैन कर दो W one union W two का, अगर आप स्पैन लेते हो, है ना, स्पैन करते हो तो आपको तब भी आपको यही वाला पोर्शन ही आएगा, क्योंकि यूनियन करोगे तो ऐसा एलिमेंट, उसका कॉम्बिनेशन करोगे तो अगेन ऐसा एलिमेंट, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, डायमेंशन वाले चीजों को यहाँ पे जो हम लोग पीछे वाला जो फार्मूला पढ़े उनका यूज कर सकते हैं। कौन सा फार्मूला? ये वाला फार्मूला। अगर आपके पास लीनियर सम का डायमेंशन पता हो, dimension W one W two का पता हो, तो आप इंटरसेक्शन निकाल सकते हो। चार अननोन है, चार में किसी तीन का पता हो आपको, ऑब्वियसली तो फोर्थ वाला आप निकाल ही लोगे, फाइंड कर ही लोगे बाय दिस फार्मूला। ओके, बहुत बढ़िया, चलो बहुत कुछ। ओके, क्लियर क्लियर, ओके। अच्छा, इसमें कुछ चीजें हम नोट में लिखाना चाहेंगे डायमेंशन से रिलेटेड, इनको थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। नोट में लिखाना चाहेंगे डायमेंशन से रिलेटेड, ठीक है, नोट डायमेंशन से रिलेटेड। लेट मान लेते हैं कि आपका V है R, ठीक है, और फील्ड है आपका V है R। अब यहाँ पे देखिए पहला नंबर, ठीक है, इफ इफ अब यही पहला कर देते हैं, इसको करते हैं फर्स्ट, ठीक है। इफ इफ फील्ड आपका अगर हो जाता है are, then dimension जो आपका हो जाएगा किसका, V का, डायमेंशन आपका किसका हो गया, V का, ये आपका हो गया वन, दैट इज, आप ऐसा बोल सकते हो, that is R over R is one dimensional vector space, that is R over R is one dimensional vector space, ठीक है, ओके। अगर आपका फील्ड हो जाए रेशनल नंबर, देन आपका जो डायमेंशन होगा किसका, V का, वो क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी। शॉर्टकट में क्या बोल सकते हैं, इनफाइनाइट। दैट इज, आप इसमें यह भी बोल सकती हो कि R ओवर Q जो है, R over Q is infinite dimensional vector space, infinite dimensional, कैसा, इनफाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस। अच्छा, ऐसी बात है, अगर ये इनफाइनाइट डायमेंशनल है तो आप इसका एक Basis लिख के बता दो जिसमें इनफाइनाइट एलिमेंट हो। बिल्कुल बिल्कुल Basis लिखते हैं। कैसा, चलो आप उठा लो इसके लिए एस, मान लेते हैं इसमें एक एलिमेंट है, ठीक है। अब अगर मान लेते हैं रूट टू देते हैं, बस दो एलिमेंट दिए, तो क्या इसके ये दोनों एल आई है? हाँ बिल्कुल एल आई है। तो क्या इस एक रेशनल है एक रेशनल है, एल आई तो है। क्या इन्हीं दोनों के लीनियर कॉम्बिनेशन से हम लोग क्या कर सकते हैं, आर को जनरेट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। आर में क्या होता है आपका पूरा का पूरा रेशनल और इरेशनल दोनों होता है। आर क्या होता है आपका रेशनल और इसका यूनियन हो जाएगा आर माइनस क्यू इरेशनल, दोनों का क्या हो जाएगा यूनियन। तो अगर इरेशनल देखा जाए तो root two, root three, root five, pi, a बहुत सारे हैं। और इरेशनल कितना होता है, नंबर ऑफ एलिमेंट कितने रेशनल, इनफाइनाइट है ना। तो इनफाइनाइट एलिमेंट आपको चाहिए होंगे Basis में, ताकि जब उसका आप लीनियर कॉम्बिनेशन करोगे, क्योंकि लीनियर कॉम्बिनेशन में जो फील्ड का एलिमेंट होता है ना, लीनियर कॉम्बिनेशन कैसे होता है, A alpha one plus A two alpha two plus A three alpha three dot dot dot. ये जो A one A two A three कहाँ से होता है, फील्ड से होता है। यहाँ फील्ड क्या है, रेशनल है ना। तो आप ऐसा एलिमेंट रखो एस में जिसके लीनियर कॉम्बिनेशन से आप पूरा का पूरा रियल नंबर सिस्टम को जनरेट कर दो। इसका मतलब आपको एस में पूरे के पूरे जितने इरेशनल्स हैं सारे के सारे चाहिए होंगे। जितने भी इरेशनल्स है, पाई हो गया, ई हो गया, रूट फाइव हो गया, रूट सेवन हो गया, उसके बाद कितना हो गया, रूट इलेवन हो गया, जितने सारे ऑल इरेशनल्स कहाँ पे, यहाँ पे लिख देते हैं ऑल इरेशनल्स जितने भी, प्लस आपके वन दे दिए तो आप ए ए इंटू वन कर सकती हो और बी इंटू रूट टू कर सकती हो, सी इंटू रूट थ्री। तो ए इंटू वन मतलब ए, अब ए आपका कहाँ से होगा, ए आपका होगा क्यू से, ए बी सी क्यू से। इसका मतलब कि वन से तो सारे रेशनल तो आप जनरेट कर दोगे और इरेशनल जितने हैं उनको लिखोगे तब तो उसका लीनियर कॉम्बिनेशन करोगे तो पूरा का पूरा रियल नंबर सिस्टम देगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ऑल इरेशनल, ठीक है, irrational number, all irrational numbers, जितने सारे भी इरेशनल नंबर से आपको लिखने हैं, और इरेशनल कितना है, फाइनाइट है। सो कार्डिनलिटी अगर एस की बात किया जाए तो वो कितना हो गया, इनफाइनाइट। कार्डिनलिटी कितना आ जाएगा, इनफाइनाइट आ जाएगा, मतलब बहुत सारा है, इन्फिनिटी आ जाएगा, ठीक है। अब ये चाहो तो इन्फिनिटी ऐसा कर देते हैं, कार्डिनलिटी कितना आ जाएगा, इन्फिनिटी। इसीलिए Basis में अगर इन्फिनिटी इन्फिनिटी है, एलिमेंट्स है, तो आपका डायमेंशन कितना हो जाएगा, इनफाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस हो जाएगा, इन्फिनिटी हो जाएगा। क्लियर हो रहा है ना? वन से तो आप रेशनल क्रिएट कर दोगे और इरेशनल के लिए साफ सारा आपको इरेशनल चाहिए होगा, तब तो इरेशनल इंटू रेशनल कॉम्बिनेशन करोगे तो आपका रियल दे देगा। अच्छा, बहुत बढ़िया। इसी तरह से आप चाहो तो आगे के लिए भी डिस्कस कर सकती हो। आगे के लिए कैसे, जैसे कि दूसरा नंबर, ठीक है। दूसरा नंबर में अब v बराबर हम लोग क्या ले लेते हैं, कॉम्प्लेक्स ले लेते हैं, या v बराबर हम आप लोग ले लेते हैं रेशनल, ठीक है। और फील्ड ले लेते हैं यहाँ पे आपका भी रेशनल। डन। अगर इसमें बात बोला जाए तो q ओवर q हो गया, बिल्कुल q ओवर q, तो इसका डायमेंशन कितना हो गया, तो डायमेंशन अगर हम लोग बात किया जाए किसका, v का, तो ये आ जाएगा वन। दैट इज में हम लोग बोल सकते हैं कि rational over rational is one dimensional vector space, one dimensional, one dimensional vector space, one dimensional vector space. अच्छा, एक चीज और आप चाहो तो यहाँ पे नोट कर सकते हो, क्या नोट कर सकते हो, क्यों ना एक चीज यहाँ पे बोला जाए कि field F N over F, अगर इसकी डायमेंशन की बात करा जाए इज एन डायमेंशनल, डायमेंशनल, ठीक है, एन डायमेंशनल वेक्टर स्पेस, कितना डायमेंशन हो जाएगा इसका, एन डायमेंशनल वेक्टर स्पेस होगा। आप चाहो फील्ड में क्यू रखो, आप चाहो फील्ड में, फील्ड में रियल नंबर सिस्टम को रखो, या आप चाहो फील्ड में रेशनल नंबर सिस्टम को रखो, ये हमेशा एन डायमेंशनल वेक्टर स्पेस ही जनरेट करके देगा। लेकिन हाँ, अगर अलग-अलग लोगे तो अलग-अलग भी हो सकता है, तो इस चीज को आप नोट करो। दैट इज आप कोई भी फील्ड में ले सकते हो, रेशनल इरेशनल दोनों सेम होना चाहिए। तो कितना डायमेंशन है, एन डायमेंशन है। दैट इज एक चीज यहाँ पे और लिख सकते हो कि डायमेंशन कितना हो गया आपका, किसका, एफ एन ओवर एफ कितना दे दिया, एन। वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। बहुत सारे छोटे छोटे ऑब्जर्वेशन है आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हो, जैसे कि हम लोग यहाँ पे इनफाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस देखें, फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस भी देखें। अच्छा, what about C over Q, कैसा दिखेगा, चौथा नंबर है ना, सी ओवर क्यू। अगर सी ओवर, सी ओवर, चलो सी ओवर आर दे देते हैं, इनका क्या होगा, क्या ये वेक्टर स्पेस है, बिल्कुल है, ये वेक्टर स्पेस है। तो डायमेंशन कितना हो जाएगा, डायमेंशन हम लोग अगर सी ओवर आर की बात करें कितना लिख सकते हैं यहाँ पे, तो कहता है कि सर ये तो दो होगा। क्यों, क्योंकि आप एक Basis जनरेट कर सकते हो जिसमें कि वन कॉमा आयोटा ये दोनों क्या हो जाएगा, Basis हो जाएगा। किसके लिए, किसके लिए, basis of vector space C, किसके लिए, basis of vector space C over the real field R. आप जब इन दोनों का कॉम्बिनेशन करोगे तो A into one plus B into I, जहां पे आपका ए बी जो है रियल नंबर सिस्टम से, इसका मतलब ए प्लस आयोटा बी दे दिया, जहां A B real number system से, तो यही तो पूरा का पूरा सी होता है, ठीक है। तो ये दो डायमेंशनल वेक्टर स्पेस हो गया। अच्छा, पांचवा नंबर इसी में सोचते हैं, what about C over Q, ये भी वेक्टर स्पेस है, इज ए वेक्टर स्पेस, बिल्कुल वेक्टर स्पेस है। तो इसका डायमेंशन कितना होगा, फिर वही बात हो गया, इसका डायमेंशन कितना होगा, तो कहता है कि इसका डायमेंशन जो हो जाएगा आपका इनफाइनाइट होगा। क्यों, क्यों ये भी हो जाएगा इन्फिनिटी। क्यों, क्योंकि आप चाहो तो Basis में कितना एलिमेंट, एक तो वन ले लो, क्यू से लेना, एक आयोटा ले लो, तो आयोटा वाला जितना रेशनल नंबर और वन जितना इधर का रेशनल नंबर और कॉम्प्लेक्स वाला वो तो आ जाएगा। अब बाकी रेशनल के साथ भी तो करना है इसमें, और भी तो जाएगा, तो इसमें कितना आ जाएगा, जैसे रूट टू, क्योंकि आपका फील्ड क्या है, क्यू है ना, तो रूट टू रूट थ्री। अब यहाँ पे ए प्लस आयोटा बी, ये तो आपका रेशनल वाला दे देगा, है ना, ये पूरा का पूरा रेशनल, ये पूरा का पूरा रेशनल, लेकिन और भी तो इरेशनल नंबर है, root two, root three, root five, root seven, इस तरह से आपका बहुत सारा चलेगा। Root two iota, root three iota, ये सब भी आएगा, रूट सेवन हो गया। फिर यहाँ पे आप रूट टू आयोटा ले सकते हो, अब ले सकते हो रूट थ्री आयोटा, इस तरह से चलते जाएगा ऑल नंबर्स, ये चलते जाएगा इनफाइनाइट, चलते जाएगा चलते जाएगा जब तक कि आपका पूरा रेशनल ना आ जाए और पूरे रेशनल के साथ आयोटा ना आ जाए, तब तक ये चलते रहेगा, ठीक है। तो कितने सारे होंगे elements, number of elements S में इनफाइनाइट, तो कितना हो जाएगा डायमेंशन, इनफाइनाइट, ठीक है। ये क्या हो गया, इसको लिख देते हैं, इच यहाँ जगह छोटा कम पड़ गया, इसको नेक्स्ट में लेके चलते हैं, ठीक है। तो चलते हैं लेके यहाँ, ये डॉट डॉट डॉट, इसमें is a is a basis, basis of किसका, C over the field Q, basis of C over the field Q। तो डायमेंशन कितना हो गया, इनफाइनाइट। इसी तरीके से आप अलग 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 तरीके से आप कर सकती हो। अच्छा, मैट्रिसेस में चेक करना आपको, मैट्रिसेस में बिल्कुल आइए एक मैट्रिसेस में चेक करते हैं। कोई भी वी ले लो, collection of all A A I J, ठीक है, कितना बाई कितना का ले ले, चलो आप एन बाई एन का ले लो, सच that N by N से अच्छा रहता है। अब ये छोटा से स्टार्ट करते हैं, मान लो आप टू बाई टू का लेती हो, सच दैट आपके ए आई जे जो है वो आपका रियल नंबर से बिलोंग करेगा for all I N J, clear, okay, बहुत बढ़िया। फील्ड क्या लोगे आप, फील्ड, चलो ठीक है, हम रियल नंबर से स्टार्ट करते हैं। देन वी ओवर एफ जो है वो आपका वेक्टर स्पेस बन गया, क्या बन गया, वेक्टर स्पेस, ओके बहुत बढ़िया, ये वेक्टर स्पेस आपका बन गया। व्हाट अबाउट डायमेंशन, क्या होगा डायमेंशन इसका, तो डायमेंशन की अगर हम लोग बात करें तो क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप क्लियर कर सकते हो डायमेंशन। तो डायमेंशन सबसे पहले इसका Basis क्रिएट करते हैं, चलो एस लेते हैं, एस है ना, एस कैसा एलिमेंट, एक काम करो ना, इसका एलिमेंट कैसे होता है, ए आई जे टाइप से, तो A I J two by two है ना, तो आप ए आई जे, हाँ चलो ठीक है टू बाई टू, तो हम A B C D type से लेते हैं। यहाँ पे इसको थोड़ा सा क्या कर लेते हैं, आ, नीचे कर देते हैं, ठीक है, इसको थोड़ा सा नीचे कर दिए। इनमें ना एक बार वी को डिफाइन कर देते हैं अच्छा से, ए बराबर या A B C D such that A B C D आपका कहाँ से, आर से है, वही चीज है, वही चीज है, उसी को हम लोग क्या लिखे, मैट्रिक्स में फॉर्म में लिख दिए, ताकि हम यहाँ पे Basis लिखे तो थोड़ा सा अच्छा से आपको क्या कर पाए, इलेबोरेट कर पाए।
स्टैंडर्ड Basis है ना, आपको बताया गया था टपल में स्टैंडर्ड Basis कैसा होता है, ठीक है, उसी चीज को यहाँ पे हम लोग लिख रहे हैं, स्टैंडर्ड Basis. ओके, क्या बात है। ये चार एलिमेंट लिए, एक दो तीन चार, चारों के अलग अलग पोजीशन में वन है, बाकी सब में जीरो है। क्या इसका लीनियर कॉम्बिनेशन करेंगे तो आपको वी देगा? बिल्कुल देगा। लीनियर कॉम्बिनेशन में एलिमेंट कहाँ से लोगे आप? फिर से लोगे, मतलब इसको ए से मल्टीप्लाई करो, इसको बी से करो, इसको सी से करो, इसको डी से करो, जैसे आप जोड़ोगे तो आपको ए बी सी डी दे देगा, such that A B C D belongs to real number system. इसका मतलब ये आपका Basis हो जाएगा, बिल्कुल is a standard Basis. कैसा Basis? स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड Basis किसके लिए? For V over the field F। अच्छा, what about dimension? Dimension क्या हो जाएगा? तो एलिमेंट, नंबर ऑफ एलिमेंट कितना है? नंबर ऑफ एलिमेंट है जो है आपका एस में फोर है, तो इसका डायमेंशन भी आपका कितना हो जाएगा? फोर हो जाएगा। नंबर ऑफ एलिमेंट एस में फोर है तो आपका डायमेंशन भी यहाँ पे फोर हो जाएगा। अच्छा, इसी तरह से आप सोचो कि अब थ्री बाई थ्री हो तो उसमें कितने एलिमेंट होगा? Total number of one two three four five six seven eight nine है ना, one zero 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 one zero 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 one. फिर इसी तरह से आप करते जाओगे तो नाइन पोजीशन होंगे। जैसे यहाँ पे फोर पोजीशन है, फोर पोजीशन है इसमें, इसमें कितना पोजीशन है? फोर पोजीशन है, तो एक एक पोजीशन में वन, बाकी सब में जीरो। आपने एक नया नया एलिमेंट क्रिएट कर दिया जो कि आपका स्टैंडर्ड Basis में एलिमेंट्स में चला गया। ई वन, इसको आप चाहो तो ई वन लिख सकते हो, ई टू लिख सकते हो, ई थ्री लिख सकते हो, ई फोर लिख सकते हो, है कि नहीं? इसी तरह से आप, इसी तरह से आप Basis कर सकते हो। एक और ले लेते हैं, कितना, आ, आ जाओ सेवेंथ नंबर में हम लोग v बराबर कैसा लेते हैं एलिमेंट आपका। अब, अब हम यहाँ पे ले रहे हैं A I J such that n by n, n by n order का, और ए आई जे जो है आपका रियल नंबर सिस्टम से है, for all i equal to one two dot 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 कहाँ तक, एन तक, और जे भी equal to one two dot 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 कहाँ तक आपका एन तक। और उसके बाद फील्ड आपका ले लेते हैं वही real number system. Then V जो है आपका ओवर द रियल फील्ड क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा वेक्टर स्पेस। क्या बन जाएगा? Vector space. बहुत बढ़िया। What about dimension? तो चलो आप एक बार क्या कर लेते हैं, हम लोग साथ में Basis क्रिएट करने का प्रयास करते हैं कि Basis इसका कैसा होगा। ठीक है, Basis तो कैसा होता है, वन, बाकी सब में हम क्या करते हैं, जीरो देने का प्रयास करते हैं, फिर जीरो जीरो जीरो, बाकी सब में जीरो। इसी तरह से ये चलते जाएगा जीरो जीरो जीरो, फिर ये भी हो जाएगा ऐसे करके जीरो। कितने बाई कितने का है, एन बाई एन का है। कितने बाई कितने का है, एन बाई एन का है। जैसे यहाँ पे आपका टू बाई टू था उसी तरीके से। अच्छा, एक एलिमेंट हुआ, एल आई भी होना चाहिए ना। दूसरा, अब सेकेंड पोजीशन में फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम में आप दो दो वन, बाकी सब में आप क्या कर दो, जीरो कर दो, इस तरह से जीरो, फिर zero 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 dot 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 zero, फिर चला जाएगा ये इस तरह से zero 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 dot dot dot, ये कहाँ चला गया जीरो। कितने सारे एलिमेंट करेंगे, कितने सारे एलिमेंट करेंगे, ये चलते रहेगा आपका जब तक कि आपका लास्ट पोजीशन में वन ना चला जाए। फिर अब की बार यहाँ वन, बाकी सब में जीरो, फिर अब की बार फिर वन, बाकी सब में जीरो, करते करते यहाँ तक वन, फिर दूसरे रो, फिर तीसरा रो, इसी तरह से चलते जाएगा, ठीक है। तो पहले फर्स्ट रो में एन, एन एलिमेंट आएंगे, फिर सेकेंड रो के लिए एन एलिमेंट, उसके बाद एंथ रो के लिए एन एलिमेंट, तो टोटल कितने होंगे, एन स्क्वायर एलिमेंट हो जाएंगे, है ना। तो अब लास्ट वाला लिख रहे हैं यहाँ पे zero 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 dot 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 zero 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 dot dot zero dot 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 zero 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 dot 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 zero, last में कितना हो जाएगा वन, सॉरी इस वाले पोजीशन में कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, वन, है ना। इस सारा का सारा एलिमेंट हो गया। टोटल नंबर ऑफ यहाँ पे कितने है, एन है, टोटल नंबर ऑफ कितने है यहाँ पे एलिमेंट एन है। तो कार्डिनलिटी अगर हम लोग बी की बात किया जाए, ठीक है, बी ही ले चुके हैं, तो ये हो गया एन स्क्वायर, क्योंकि एन प्लस यहाँ पे कितने होंगे एन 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 एन, कितने टाइम्स, एन टाइम। देखिए यहाँ पे टू बाई टू था तो फोर एलिमेंट था, यहाँ पे एन बाई एन है तो कितने एलिमेंट हो जाएंगे, एन स्क्वायर एलिमेंट हो गए ना। इधर एन प्लस फिर एन प्लस फिर एन प्लस एन, कितने टाइम्स, एन टाइम्स, तो N plus N plus N plus dot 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 कितने टाइम, एन टाइम्स, तो N into N equal to N square, clear. तो कार्डिनलिटी अगर आपका इतना है तो सो आपका Basis कितना हो जाएगा, Basis में जो एलिमेंट होगा आपका वी का वो हो जाएंगे एन स्क्वायर। Basis में जो आपके एलिमेंट होंगे वो कितने हो जाएंगे एन स्क्वायर। क्या बात है, इसका मतलब टू बाई टू का कितना होगा फोर, थ्री बाई थ्री का कितना होगा नाइन, फोर बाई फोर का कितना होगा सिक्सटीन। इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, क्रिएट कर सकती हो। किसके लिए हुआ वो, मैट्रिसेस के लिए। इसी तरह आप चाहो तो अलग अलग तरीके से दिखा सकती हो, अलग अलग जगह पे मैट्रिसेस का दिखा दिया। आप चाहो तो फंक्शन ले लो, आप चाहो तो अपर ट्रायंगुलर, लोअर ट्रायंगुलर, बहुत सारे चीजें हैं, है ना। बाकी सारे आप ऑब्जर्व करो, खुद से तैयार करो। ये कुछ था जिसमें हमने क्या किया, आपको डिस्कस कराया कि अच्छा आप चाहो तो ऐसा भी कर सकती हो, उसी पे हम लोगों ने क्या किया यहाँ पे आपको बताया, ठीक है। ओके क्लियर, चलो क्या बात है, सही है। अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, प्रॉब्लम हो रहा है, सिलेक्ट नहीं। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन पे भी आप क्या कर सकती हो, डिस्कस कर सकती हो खुद से भी। बहुत सारे ऐसा क्वेश्चन पे आप क्या कर सकती हो, डिस्कस कर सकती हो खुद से भी और तैयार कर सकती हो खुद से भी, ठीक है। ये कुछ क्वेश्चन हमने क्या किया आप लोगों के लिए दिया, और भी बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन ले सकती हो जैसे कि टपल पे।
टपल का क्या होगा, Basis क्या होगा, डायमेंशन क्या होगा, इंटरसेक्शन, वो देख लिए। अब मान लो आप पॉलिनोमियल पे लेना चाहो, पॉलिनोमियल पे ले सकते हो, जैसे कि क्वेश्चन नंबर आपका ए देते हैं। आज का क्वेश्चन बेस्ड है इसी पे, हम लोग डायमेंशन पे देख रहे हैं, फिर हम लोग वो फॉर्मूला देखे तो उसको देख रहे हैं। इनके बाद आप अलग-अलग बुक्स का हेल्प लेके अलग-अलग क्वेश्चन पे आप खुद से डिसाइड कर सकते हो कि अच्छा ये इतना डायमेंशनल वेक्टर स्पेस है, वो उतना डायमेंशनल वेक्टर स्पेस है, कैसे हम लोग लीनियर सम निकालेंगे, कैसे हम लोग W one plus W two निकालेंगे, कैसे हम लोग W one intersection W two निकालेंगे, अलग-अलग के लिए किस तरीके से निकालेंगे, बहुत सारे चीजें हैं, ठीक है, बहुत सारे चीजें हैं। अब जैसे कोई पॉलिनोमियल ले लेते हैं हम लोग इस तरीके का, ठीक है, यहाँ पे ले लेते हैं कोई polynomial a naught plus a one x plus a two x square plus यहाँ पे ले लेते हैं कितना, up to, up to degree, degree मान लो आप अप टू डिग्री टेन देती हो, दैट इज इसको कैसे लिखेंगे, a naught plus a one x plus a two x square. अगर अप टू डिग्री टेन है इसका मतलब a ten x to the power ten such that a i जो है आपका वो रियल नंबर सिस्टम से है for all i equal to one two, अच्छा आई का वैल्यू आप यहाँ से जीरो से स्टार्ट है तो zero one two dot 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 कहाँ तक जाएगा, टेन तक जाएगा, कहाँ तक जाएगा, टेन तक जाएगा, है ना। ये आ गया। अब ध्यान रखना ये फिक्स नहीं है, अप टू डिग्री टेन अगर फिक्स कर दोगे तो फिर अब जो पॉलिनोमियल है, दो पॉलिनोमियल का एडिशन जो होता है, एडिशन ऑफ टू वेक्टर, वो सेटिस्फाई नहीं होगा तो वेक्टर स्पेस नहीं बन पाएगा, है ना। तो ये डिग्री फिक्स नहीं है आपका, अप टू डिग्री टेन है, यानी कि टेन टेन ही से कम भी आपका रह सकता है, ठीक है। तो डायमेंशन कितना होगा, अप टू डिग्री टेन है तो डायमेंशन कितना होगा इसका, तो एक काम करते हैं ना, इसका Basis लिखने का प्रयास करते हैं। तो Basis में पहला एलिमेंट वन, दूसरा एक्स, तीसरा एक्स स्क्वायर। अच्छा फील्ड भी देना है, फील्ड भी देना है इसका, तो फील्ड बराबर ले लेते हैं आर, देन, देन पी जो है ओवर द फील्ड आर क्या हो जाएगा आपका, इज ए वेक्टर स्पेस। क्या बनेगा मेरा, ये मेरा वेक्टर स्पेस तैयार हो जाएगा। ओके, बहुत बढ़िया। अब इसका अगर Basis की बात करें हम लोग तो कोई लेते हैं let S, S one one x x square dot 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 कहाँ तक, एक्स टू द पावर टेन तक। क्या ये Basis होगा? बिल्कुल, इज ए Basis. क्या हो जाएगा, basis of P x over the field R, basis of P x over the field R. What about dimension? तो डायमेंशन की अगर हम लोग बात किया जाए तो डायमेंशन इनका हो जाएगा आपका इलेवन। क्यों? टेन तो आपका इधर हो गया और एक हो गया ये, क्योंकि इसका जैसे ही आप लीनियर कॉम्बिनेशन करोगे आपको ये वाले पॉलिनोमियल दे देगा जहां पे आपका फील्ड का एलिमेंट है, तो बस काम खत्म, ये आसान से होगा। तो Basis कितना हो जाएगा इलेवन, यानी कि आपका जो डिग्री है डिग्री से एक ज्यादा होगा, टेन प्लस वन, इसको लिख सकते हैं टेन प्लस वन, और आपका डिग्री कितना है, अप टू डिग्री टेन है, तो यहाँ पे इलेवन तक जाएगा। क्लियर? क्लियर? अच्छा, अच्छा इसी को और थोड़ा सा अगर मॉडिफाई किया जाए तो हम लोग ऐसा लिख सकते हैं कि अगर पी एक्स आपका मान लो ऐसा हो कि A naught plus A one x plus dot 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 कहाँ तक, A n x to the power n, और सच दैट कि आपका ए आई जो है पूरा का पूरा रियल नंबर सिस्टम से है for all I equal to one two dot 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 n. तो इसका Basis कितना हो जाएगा, Basis में तो एलिमेंट तो लिख ही सकते हैं, तो डायमेंशन कितना लिख सकते हैं हम, सीधे डायमेंशन की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो कितना लिख सकते हैं, तो डायमेंशन हो जाएगा एन प्लस वन, आपके एन से एक ज्यादा डायमेंशन, जैसे इलेवन हुआ डिग्री टेन था तो, तो डिग्री एन है आपका, तो एक ज्यादा। क्लियर क्लियर, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक कुछ क्वेश्चन जो हम लोगों ने डायमेंशन और Basis से रिलेटेड देखे, छोटे छोटे क्वेश्चन है, अलग अलग वेक्टर स्पेस लेके, इससे आपका ऑब्जर्वेशन अच्छे से हो रहा होगा और क्लियर हो रहा होगा कि कैसे हम लोग Basis और कैसे हम लोग डायमेंशन लिखते हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट, ये सारे जितने लिए हम लोग फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस पे लिए, वैसे हम इनफाइनाइट डायमेंशनल पे भी आपको डिस्कस किए कि कैसे इनफाइनाइट डायमेंशनल हो गया, कि आर ओवर क्यू हो गया, सी ओवर क्यू हो गया, उसका Basis और डायमेंशन हम लोग यहाँ पे डिस्कस किए, ठीक है। इसी तरह का बहुत सारा क्वेश्चन पे आप डिस्कस कर सकते हो। एक क्वेश्चन आपको हम एज ए एक्सरसाइज देना चाहेंगे, इसी में थोड़ा सा इसको अगर मॉडिफाई करें तो क्या इसमें एक्सरसाइज आ जाएगा, नहीं आएगा, है ना, कोई नहीं, आपको यहीं पे एक्सरसाइज मिल जाएगा। या एक काम करते हैं, एक्सरसाइज को हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं। जैसे हम लोग क्या किए, dimension W one plus W two के ना, उससे रिलेटेड अगर हम लोग मैट्रिसेस में डायमेंशन की बात करें, जैसे एक क्वेश्चन हम लोग स्टार्टिंग में किए, ये पॉलिनोमियल पे था। सपोज करो कि मैट्रिसेस में हमको इस तरह का क्वेश्चन अगर देता हो तो कैसे हम लोग इंटरसेक्शन, कैसे हम लोग लीनियर सब मैट्रिसेस टू मैट्रिसेस में टू सब स्पेस को करते हैं, उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे, ताकि आपका ऑब्जर्वेशन मैट्रिसेस वाले में से क्लियर हो जाए। फिर आगे हम लोग क्या पढ़ेंगे, homomorphism of a vector space और लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करते हैं और साथ में कुछ क्वेश्चन इससे और रिलेटेड होगा उसको देखेंगे। तब तक आप लोग इस लेक्चर्स में से देखिए, कोई डाउट्स हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, कमेंट करना है, इस लेक्चर में कमेंट करना है या अगले नेक्स्ट लेक्चर में आपको कमेंट करना है, ताकि हम लोग उसके आगे के आपको वो डाउट्स को क्लियर करते हुए बढ़े, ताकि आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा से चलते रहे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक अच्छे से पढ़िए, अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।